नमस्कार बहनों, आज मैं आपको रसोई से संबंधित कुछ छोटी छोटी बातें जो बड़े काम की हैं, आप सभी बहनों के लिए जानना और समझना अति आवश्यक है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी भाई बहनों से निवेदन है, आप मेरी पूरी बात अवश्य सुनिएगा और जिन भाई बहनों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अवश्य कर लें और लाइक और कमेंट करना ना भूलें। मेरी ये पोस्ट आपको कैसी लगी बताइएगा। हाँ बहनों, मैं आपसे रसोई से संबंधित कुछ विषयों पर बात करूँगी। रसोई में चावल का डब्बा, आटे का डब्बा, दाल का कंटेनर हमेशा भरा रहना चाहिए। चावल, दाल, आटा कभी भी कंटेनर उठाकर पलटना नहीं चाहिए। थोड़ा चावल उसमें रहने देना चाहिए और थोड़ा सा आटा आटे के डब्बे में भी रहने देना चाहिए। जब आप कंटेनर में चावल भरें तो उसमें एक रुपए का सिक्का, एक गांठ हल्दी की, पाँच लौंग डाल दीजिए। फिर आप अपने डिब्बे में चावल भरिए। इसी प्रकार दाल भी भरिए। जब आटा भरना हो तब आटे के डिब्बे में तली में एक गांठ हल्दी की, एक रुपए का सिक्का अवश्य डाल दीजिए। हल्दी बृहस्पति का प्रतीक है और सिक्का एक रुपए का हो या पाँच रुपए का हो, लक्ष्मी का प्रतीक है। इस प्रकार आपकी रसोई में कभी भी किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। माँ अन्नपूर्णा, माँ लक्ष्मी की कृपा सदा बनी रहेगी। कभी भी किसी से कुछ भी रसोई का सामान नहीं मांगना चाहिए। सामान इतना मंगा कर रखिए कि वो ख़त्म ना होने पाए और ख़त्म भी हो रहा हो तो उससे पहले आप मंगा के रख लीजिए। आपकी रसोई के डिब्बों में भरा रहना चाहिए। इस प्रकार सभी मसाले भी रसोई में अवश्य रखिए, खासकर हल्दी और नमक की कमी रसोई में समाप्त नहीं होनी चाहिए। हल्दी और नमक के बिना तो सारा खाना फीका है, ना स्वाद ना रंग। आपकी रसोई में बरकत बनी रहे, इसके लिए हल्दी को कभी ख़त्म मत होने दीजिए। हल्दी के डिब्बे में पाँच साबुत लाल मिर्च डाल दीजिए। ये आपकी रसोई में नेगेटिव ऊर्जा दूर करेगी और पॉजिटिविटी बनाए रखेगी। नमक जो खाने का स्वाद तो बढ़ाता ही है, हम सभी लोगों के स्वास्थ्य के लिए भी अति आवश्यक है। नमक कभी भी किसी से नहीं मांगना चाहिए। कभी कोई नमक मांगे तो उसे हाथ पर नहीं देना चाहिए। जब आप रसोई में प्रवेश करिए तो राई और नमक ऐसी जगह रखें कि आपकी नज़र उस पर पड़ जाए। इस प्रकार लाल मिर्च हो या हरी मिर्च, कभी किसी के हाथ में नहीं देना चाहिए। इसी प्रकार चीनी में भी एक सिक्का अवश्य डालिए। चीनी हमेशा चम्मच से ही निकालिए। इस प्रकार से रसोई के रखरखाव में, रसोई में किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। चावल या आटा निकालते समय उसमें कांच की प्याली या एक स्टील की कटोरी अवश्य रखिए, कभी भी उसको हाथ से नहीं निकालिए। रसोई में बरकत होगी, माँ अन्नपूर्णा और माँ लक्ष्मी जी की कृपा आप पर सदा बनी रहेगी। और जो आपके परिवार के सदस्य भोजन करेंगे वो स्वस्थ और प्रसन्न रहेंगे। किसी भी प्रकार का कोई क्लेश, कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, क्योंकि आपकी रसोई में माँ अन्नपूर्णा और माँ लक्ष्मी जी का वास है। वो आपको कोई कमी नहीं होने देंगी। यदि आपको मेरी ये पोस्ट, मेरा सुझाव पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। धन्यवाद।